नमामि रामं रघुवंशनाथम। नहीं बनी बात। अनिल देशमुख साहब बहुत कोशिश किए कि किसी भी तरह से हम <coughs> सीबीआई के इंट्रोगेशन से बचें। उसके लिए उन्होंने कहा कि मेरे कूल्हे में दर्द है, मेरे बाँव बाजुओं में दर्द है और मैं अस्पताल में भर्ती हूँ। माननीय हाईकोर्ट बॉम्बे ने इंस्पेक्टर सचिन वाज़े को तो इंट्रोगेशन के लिए सीबीआई को भेज दिया, लेकिन चूंकि ये <coughs> अनिल देशमुख साहब सीख में थे तो इनको कहा कि साहब वो तो अभी बीमार हैं, उनको हम कैसे भेज सकते हैं, और वो बच गए। <coughs> लेकिन जब सीबीआई ने दोबारा कहा कि हुजूर ये कष्ट में नहीं है, इन्होंने मेडिकल को ढाल बना रखा है अनिल देशमुख साहब, और उस ढाल का ये मदद लेकर के सीबीआई से पूछताछ में सहयोग करना चाहते हैं। कई बार बातें बनी, कई लोगों से पूछा गया, और जितने लोगों से पूछा गया ये धन उगाही करने के लिए अनिल देशमुख साहब महाराष्ट्र के गृह मंत्री हैं थे, और अपने गृह मंत्री काल में एक मंत्री ही, गृह मंत्री ही जिसके ऑर्डर में अंदर आईएएस आईपीएस आते हैं, जो वहाँ की कानून व्यवस्था देखता है, वही रंगदारी टैक्स मंगवा रहा था, वही एक्सटॉर्शन मनी मंगवा रहा था। इसी आरोप में वो जेलों में बंद है, मंत्री की कुर्सी भी गई। लेकिन अब देखिए सीबीआई ने सबको तो इंट्रोगेट किया और कहा कि साहब अनिल देशमुख साहब को हम फिर से मिलना चाहते हैं। कहा है कि भिन्न भिन्न लोगों ने भिन्न भिन्न किस्म की बातें कही है और हम चाहते हैं कि सचिन वाज़े, अनिल देशमुख और बाकी जितने लोगों से हम पूछे हैं सामने बैठा करके बात किया जाए। तो अनिल देशमुख साहब ने कहा कि हम तो बीमार हैं, लेकिन बीमारी से एक बार तो बच गए, लेकिन जब सीबीआई ने इनके खिलाफ फिर कोर्ट में आवेदन दिया, कहा कि हुजूर बीमारी का बहाना बना करके ये सीबीआई के इंट्रोगेशन में साबित नहीं होना चाहते हैं, इस पर ध्यान दिया जाए। न्यायालय ने उस पर ध्यान दिया और पाया कि नहीं, अनिल देशमुख साहब का जो कथन है वो सर्वदा असत्य है, झूठा है और इसको बहाना बना के कोई इंट्रोगेशन से बच नहीं सकता है। अनिल देशमुख साहब को जाना ही होगा, इंट्रोगेशन कराना ही होगा। और तब अनिल देशमुख साहब तैयार हुए और सीबीआई के सामने इंट्रोगेशन कर, कराने के लिए कोर्ट की आज्ञा के बाद वो आ रहे हैं। अब देखिए सीबीआई कोर्ट उनसे क्या-क्या प्रश्न पूछता है। एक ऐसे गृह मंत्री से जो कि गृह मंत्री का काम है लोगों के जन धन माल की रक्षा करना, और यह गृह मंत्री ही पैसा उगाही का काम करता था। खास करके बच्चियां जो <coughs> नाच गान करके पैसा कमाती हैं, उन लोगों से इन लोगों के उगाही का ज़बरदस्त प्लान था, ज़बरदस्त हो, हो रही थी और एक अरब रुपया प्रति माह की इनकी उगाही का टारगेट चल रहा था। अब जेल के अंदर में है। हमें उम्मीद है कि और भी सत्य आएगी जब न्यायालय इस पर और ध्यान देगा। धन्यवाद।